गिरते बाजार में भी 15 परसेंट की तेजी, रेखा झुनझुनवाला के इस शेयर ने किया कमाल। दिग्गज निवेशक रेखा झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में शामिल यह शेयर आज कमजोर मार्केट सेंटिमेंट में भी रॉकेट की स्पीड से ऊपर चढ़ा। यह शेयर 15 फीसदी से अधिक उछलकर रिकॉर्ड हाई पर पहुंच गया। मुनाफा वसूली के चलते भाव में थोड़ी नरमी आई, लेकिन फिर भी यह 12 फीसदी की शानदार बढ़त के साथ बंद हुआ। जानिए इस तेजी की वजह। दिग्गज निवेशक रेखा झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में शामिल metro brands आज कमजोर मार्केट सेंटिमेंट में रॉकेट की स्पीड से ऊपर चढ़ा। इंट्राडे में यह शेयर 15 फीसदी से अधिक उछलकर रिकॉर्ड हाई पर पहुंच गया। मुनाफा वसूली के चलते भाव में थोड़ी नरमी आई और दिन के आखिरी में यह बीएसई पर बारह दशमलव तीन तीन फीसदी की बढ़त के साथ एक हजार दो सौ छियासठ दशमलव नौ शून्य रुपये के भाव पर बंद हुआ है। इसके शेयरों में तेजी क्यों आई, इसे लेकर आज मार्केट में सिर्फ एक ट्रिगर पॉइंट था, वह ये है कि ब्रोकरेज फर्म प्रभुदास लीलाधर ने इसकी कवरेज शुरू की है। रेखा झुनझुनवाला की इस कंपनी में नौ दशमलव छह फीसदी हिस्सेदारी है। क्या है ब्रोकरेज फर्म की रिपोर्ट में? ब्रोकरेज फर्म ने 28 सितंबर की अपनी रिपोर्ट में अकम्युलेट रेटिंग के साथ इसे कवर करना शुरू किया है। ब्रोकरेज के मुताबिक वित्त वर्ष 2023 से वित्त वर्ष 2026 के बीच इसकी सेल्स 20.1 फीसदी की केगर से बढ़ सकती है। इसके अलावा क्रोक्स, फिला और फिट फ्लॉप समेत कई माने जाने ब्रांड के अधिग्रहण ने पॉजिटिव माहौल तैयार किया है। इन सब के चलते ब्रोकरेज फर्म ने इसे एक हजार दो सौ इकतीस रुपये के target प्राइस पर अकम्युलेट रेटिंग दी है। वहीं दूसरी तरफ एक दूसरे ब्रोकरेज फर्म एचडीएफसी सिक्योरिटीज ने 840 रुपए के target प्राइस पर इसकी सेल रेटिंग को बरकरार रखा है। ब्रोकरेज के मुताबिक प्रमुख परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स केपीआईज को सामान्य करने की प्रक्रिया में वित्त वर्ष 2023 से 26 में इसके मार्जिन पर दबाव दिख सकता है। ऐसे में वित्त वर्ष 2025 के अनुमानित ईपीएस के आधार पर इसका उनसठ गुना भाव ब्रोकरेज को काफी महंगा दिख रहा है। इस वजह से 29 सितंबर की अपनी रिपोर्ट में ब्रोकरेज ने इसकी सेल रेटिंग बरकरार रखी। metro brands को लेकर चार्ट से क्या मिल रहे संकेत? इसका आरएसआई रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स बासठ दशमलव एक है, यानी कि यह न तो ओवरबॉट जोन में है और न ही ओवरसोल्ड जोन में। इसका एक साल का बीटा शून्य दशमलव पाँच पाँच है, यानी कि इसमें उतार चढ़ाव बहुत ही कम है। यह शेयर पाँच, दस, बीस, पचास, एक सौ और दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड हो रहा है।